IWantToTalk. हाय दोस्तों, यहाँ पे हम बात करने वाले इस Film के बारे में। मैं एक बात ज़रूर यार ये Film देखने के बाद कह सकता हूँ दोस्तों कि जो हमने अर्ली रिव्यूज़ में बात करी थी ना, वो कुछ भी नहीं है भाई। मतलब इतनी अच्छी बात करने के बावजूद भी मैं बोल रहा हूँ, वो जो क्लाइमैक्स इन लोगों ने भाई, it's not about the climax, it's all about the pure acting. जिस तरीके से मैं यहाँ पे डायरेक्टर को फुल क्रेडिट देने वाला हूँ, अभिषेक बच्चन को हम लोगों के सामने जिस तरीके से प्रेजेंट किया है ना, आई सीरियसली मतलब थिंक कि कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि आई डोंट थिंक एक्चुअली कि कोई इससे बेटर अभिषेक बच्चन को हमारे सामने प्रेजेंट कर पाएगा, कभी नहीं। नहीं, ये मानो ना मानो, थोड़ा सा आपको आ, मैं जो प्रैक्टिकल बोल रहा हूँ, जो भी है वो यही है भाई। आई डोंट थिंक कि कोई भी हमारे सामने इस तरीके से रिप्रेजेंट कर पाएगा भाई। और रही बात दो, जो इन लोगों ने वो डॉटर वाला एंगल और जिस तरीके से आ, देखो, जिन लोगों को फैमिली ड्रामा पसंद है, आ, बट यहाँ पे एक बात ये भी है कि स्लाइटली थोड़ी इमोशनल हमें कर देती है ये Film, या थोड़ा सा हंसाती है, नो डाउट, मिक्स फीलिंग आती है हमें इस Film को देखते हुए। एक चैलेंजिंग रोल जो लिया है अभिषेक बच्चन ने, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग दिस कि हमारे जो सो कॉल्ड यूट्यूबर्स है ना, ये बहुत ज़्यादा ही नहीं भाई नहीं जमा वगैरह टाइप का ये बातें करने वाले हैं, तो भाई इग्नोर देम। ये Film है ही नहीं हर एक के लिए, ये Film मास ऑडियंस के लिए बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट मैं ये बोलूँगा कि जेन जी ऑडियंस तो भाई इस Film से सीरियसली दूर रहे, क्योंकि क्या है कि बहुत मैच्योर ऑडियंस के लिए ये Film है, हर एक के लिए नहीं है। बहुत ही आ, मैं कहूँगा कि एक स्टोरी वाइज भी अगर हम बात करें, हाँ लोकेशंस जो है वो जो बाहर के दिखाए हैं, तो Film थोड़ी सी हम इंडियन टच समहाउ मिस करते हैं भाई, इसमें कोई शक नहीं है। बट फिर भी यार इट्स वेरी गुड Film, मतलब पाँच में से चार रेटिंग्स दूंगा मैं, क्योंकि देखो क्या है कि ये Film आप मिस नहीं कर सकते। एंड या those who are saying that this is perfect for O T T, somehow somehow some मतलब मैं एग्री करता हूँ ये चीज़ से, बट जो अभिषेक के फैंस हैं उन्होंने ये Film सच में थिएटर में देखनी चाहिए। मैं जानता हूँ भाई अभिषेक के फैंस थिएटर में ज़्यादा देखते नहीं ये फिल्में, वो एक सा, सबसे बड़ा इशू है। और सबसे बड़ा इशू तो ये भी है कि यार इस Film को इतने कम स्क्रीन्स मिले हैं कि करण अर्जुन के री रिलीज़ को भी इससे ज़्यादा स्क्रीन्स मिले। तो यार बहुत मुश्किल है कलेक्शन को लेके, मैं एक बात कहने जाऊँ तो सीरियसली बोल रहा हूँ। <clears throat> बाकी Film के रिव्यूज़ डेफिनेटली अच्छे आएंगे, बाकियों के भी अगर आप न्यूट्रल हो तो डेफिनेटली आएंगे, वरना रोस्ट मारना है तो कुछ लोग रोस्ट भी कर सकते हैं, उनसे कोई मैं उम्मीद नहीं रखता हूँ ज़्यादा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए।
मैं ऑनेस्टली बोलूँ एज अ न्यूट्रल ऑडियंस भी if you are not fan of Abhishek ना तो भी देखो you will love it for sure this film touch कर देगी भाई आपको। एकदम मतलब you will love it for sure.